दोस्तो अगर मैं आपको ये कहूं कि आप 500 रुपे से 1 करोड, 1000 रुपे से 0.5 करोड, 5000 रुपे से 11 करोड रुपे बना सकते हैं, तो जी हाँ दोस्तो आप ऐसा कर सकते हैं और आपके सपने भी पूरी हो सकते हैं, हर कोई चाता है कि उसके पास इतना पैसा हो, वो अमीर बन ज जाए उसके सारे ड्रिम्स पूरे हो जाए वो अपनी फैमिली के ड्रिम्स पूरे कर दे कास मेरे पास इतने पैसे होते तो मैं अपना ये ड्रिम्स पूरा कर लेता लेकिन दोस्तों सबने सभी देखते हैं लेकिन शायदी कुछ लोगों को मालूम है कि investment और saving करना आप के लिए करना है आपको और 500 रुपे से दोस्तों आप यहां पर एक करोड रुपे बना सकते हैं यह कैसी होने वाला है देकि यहां पर यह SIP कैलकुलेटर है आपको बस कुछ नहीं करना है आपको एक मंतली SIP लेनी है 500 रुपे की आपके पास जितना आपका बजट है उसके अकोडिंग आप अपनी SIP ले सकते हैं लेकिन मिनीमम आपको 500 रुपे की लेनी है मंतली 500 रुपे आप दोस्तों आसानी से बचा लेते हैं फाल्पू के खर्चे आपके बहुत सारे हो जाते हैं लेकिन अगर आप आज से ही बचाना स्टार्ट करेंगे तो आने वाले टाइम मे आपके पास 500 रुपे से आप 1 करोड रुपे बना सकते हैं और 1,000 से 5,000 से 1,000 करोड रुपे तो आज से ही अपनी प्लानिंग स्टार्ट कर दीजिए और धीरे धीरे अपने पैसों को बचाना स्टार्ट करिए बहुत सारे पैसे आप ऐसी खर्च कर देते हो लेकिन उनका को आपको benefit मेलने वाला है और इस वीडियो को पूरा देखना कहां पर निवेच करना है तो यह आज आप इस वीडियो में जानेंगे लेकिन पहले हम calculation देख लेते हैं कि 500 रुपे से आप एक करोड रुपे कैसी बनाएंगे यह देखिए दोस्तों यह SIP calculator है आप गूगल पर ज 14% का interest तो यहाँ पर आसानी से मिल जाता है 14% का जो पर एनम return होता है वो आपको यहाँ पर आसानी से मिलता है और इसके बाद पांस साल के लिए करते हैं तो पांस साल में आपके जो पैसे रहेंगे ना वो यहाँ पर invested रहेंगे 30,000 रुपे यानि हर महीने 500 रुपे आपके पैसे 30,000 रुपे कटेंगे और उसके बाद जो आपको return मिलेगा वो मिलेगा total value यहाँ पर मिलेगी आपको 43,600 और जो आपका return रहेगा वो रहेगा 13,600 रुपे आप देखें दोस्तों amount आपका 500 रुपे ही चलेगा बस जितने long time के लिए आप निवेश करेंगे ना उतने ही जाए यहाँ आपको benefit मिलेंगे आप देखें यहाँ पर आपके 500 रुपे कैसे बन जाते हैं आप इस पैसों को दोस्तों अगर आप इस पैसों को 20 साल के लिए निवेश करते हैं तो यहाँ पर देखिए 20 साल में आपके 120,000 रुपे यहाँ पर जो है invested रहेंगे और जिसका आ इतना मिल सकता है और इसके बाद इसकी टोटल रहेगी यह रहेगी 6,58,173 रुपे तो आपने देखा ना बेस साल में आप इसी time period को बढ़ा देंगे 20 का double कर देंगे 40 साल तो यह देखिए आपका आपके कितने पैसे यहाँ पर निवेश होंगे 2,40,000 रुपे आपके और इससे जादा का return आपको मिलता है तो यह पैसे आपके और भी जादा हो सकते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे 2,40,000 रुपे के एक करोड रुपे से उपर की यहाँ पर आपको return मिलेगा और दोस्तों यह पैसे आप यूँ ही घर्च कर देते हैं अगर 40 साल तक अगर आप जोड़ते हैं अभी आपकी एज कितनी होगी आप calculation करना अगर आपने आज से 20 साल पहले भी 500 रुपे जोड़ना start कि होते और आने वाले 20 साल तक और आप जोड़ते तो आपके पास यहाँ पर कितनी अच्छी income होती कितना अच्छा आपके पास यह profit होता और यह पैसे आपक यह 1,000 रुपे आपके कितने यहाँ पर निवेश होंगे 4,8,000 लेकिन आपको मिलेंगे कितने लगवग यहाँ पर दो करोड 26,15,184 रुपे तो यह दो को यहाँ पर आपके 4,8,000 रुपे आपके 2 करोड रुपे से उपर हो चुके हैं अगर यह interest आपको 15,16% का मिल जाए त ज़र महीने के अपनी इंकम में से तो आप देखी कितना पैसा यहाँ पर होगा आपके पास आपका जो पैसा रहेगा वो 24,00,000 रुपे रहेगा और जो आपको मिलेगा वो रहेगा यहाँ पर 11,30,75,922 रुपे और यह देखो आपने 24,00,000 के यहाँ पर 11,00 करोड रुपे क यहाँ पर पर इटन, यहाँ पर ताइम की जितना टाइम पिरिड आ पर पैसलों को रखेंगे उतना ही यहाँ पर आपको benefit मिलेगा उत्ना ही ज्यादा benefit यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो इस तरीके से आप दोस्तों अपनी साइपी स्टार्ट कर सकते हैं आप जानत इंटरफेस देखने को मिलेगा, यहाँ पर collection के अंदर जब आप आएंगे, तो यहाँ पर आपको high return वाले fund मिल जाएंगे, SIP with 500 जिसमें आप 500 रुपे से start कर सकते हैं, tax saving fund large cap, mid cap, small cap, तो अब मैं आपको बताता हूँ, यह कौन से fund है, high return वाले जो fund है, दोस्तों, इनमें high risk होता है, याँनि कि आपको high return चीए है, ज्यादा return चीए है, तो रिस्क भी ज्यादा ही रहेगा, ठीक है, तो यह इनके अंदर वो वाले fund आजाते हैं, और SIP with 500, इनमें वो fund है, जिनमें आप 500 रुपे से अपनी SIP को start कर सकते हैं, इसके अंदर वो वाले fund है, और tax saving वाले fund कौन से हैं, tax saving में अगर आप income tax pay करते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने income tax को, जो आपका income tax लगता है, इसके बाद आजाता large cap, large cap दोस्तों वाले fund होते हैं, इनमें दोस्तों जिनको market cap, जिन कंपनियों का market cap 10,000 करोड रुपे से उपर होता है, तो इनके अंदर वो वाले fund आजाते हैं, बड़ी company हैं, इन fund के अंदर आजाती हैं, इसमें आपका risk बहुती ज़्यादा कम रहता है, और return आपको यहाँ पे थोड़ा कम भी मिलता है, यानिकि risk भी कम है, तो return भी में आ जाती है, इसमें भी आपका risk थोड़ा सा जादा रहता है, बड़ रिटन वाले से कम है, इसमें सबसे ज़्यादा आपका higher return वाले में है, इसमें तो आप mid cap वाले fund में निविश कर सकते हैं, इसके बाद आजा small cap fund, इसमें वो छोटी company हैं, वो छोटी company के fund है, जिनका market cap जो होता है, company का market cap है, कम हो, 2000 करोड रुपे से कम है, तो इस वाले small cap में भी आपका risk ज़्यादा रहेगा, तो मैं यहाँ पर देखो, SIV 500 में जब आप click करेंगे, तो यहाँ पर SIV 500 वाले पर click करके, यहाँ पर 5 रुपे से in fund के अंदर, जो को, जब भी आप किसी fund को select करते है, उस fund में आप यहाँ पर निवेश कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप कोई भी एक fund को select करने के बाद, क्या कर सकते हैं, जैसे one time में आपके बस अगर 50,000 पर पढ़े हैं, तो आप 50,000 पर निवेश करके छोड़ देजे, 10 साल, 5 साल, 20 साल, 40 साल, तो वो पैसे आपके यहाँ इन्वेस्टेट रहेंगे, और उस पर जो विजटन मिलेगा, वो आप लोंग टाइम में आप अपना गेन कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर आपको मंतली SIP बता रहा हूँ, तो मंतली SIP पर किलिक करेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर आप अमाउंट डाल देंगे, तो यहाँ यहाँ पर देंगे, और उसके बाद जो भी प्रोसर्स आप से मांगेगा, उसको फोलो करने का दो पर देना, और उसके बाद एक auto pay का option आता है, auto pay के option में क्या होता है, कि आपको उसमें अपने detail डाल देंगे, debit card की, या फिर अपने net banking की, वो detail जब आप डाल देंगे, तो क्या होगा, कि आपकी account से हर महीने, जो आपने SIP लिया है, इस वाली date को जो आपने select करी है, उस date पर आपके जो खुझ से नहीं करना चाते, automatic करें, तो आप यहाँ पर auto payment को select कर लेंगे, तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है, SIP कर सकते हैं, और यह देखो, इस fund ने यहाँ पर एक महीने में कितना return दिया है, छे महीने में कितना, एक साल में देखो, यहाँ पर कितना, तीन साल में, 25% का return है, all में देखेंगे, तो यहाँ पर 12% का, तो मतलब long time में आपको यहाँ पर 14% का return तो आपको मिलता ही है, और कहीं आपका fund अच्छा काम कर जाता है, तो वहाँ पर आपको बढ़िया return मिल जाता है, तो जब भी आपको लगता है कि आपको निकलना है, तो आप निकल भी सक सकते हैं, इसमें से, अपनी SIP को cancel करके निकल सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बिल्कुल मत बूलना,